नमस्कार दोस्तों दर्लन लाइंस में आप सभी का स्वागत है ये भारती थ्यास का खटना चक्र का हलपिश्ण पत्र है इसमें आज मले वीडियो में गांधी इर्विन समझोता से स्टार्ट करेंगे नोट से स्टार्ट करते हैं तो आए सविने में ग्यांदोलन के विस्तार होते स्वरूप को देखते हुए वाइसराय इर्विन ने देश में स्वाधर का वातरवन उत्पन करने के उद्देश से 26 जन्वरी 1931 को गांधी को जेल से रहा कर दिया ठीक है कब कर दिया 26 जन्वरी 1931 को रहा कर दिया तेज बहार्दुर सप्रू और एमार जैकर के प्रतन ठीक है पांच पांच मार्ज 1931 को दौनों के मद्देख समझोथा हुआ तो गांधी इर्विन समझोथा की डेट क्या थी पांच 27 Wednesday जो गांधी इर्विन समझोथे के नाम से जाना जाता एस समझोथी के परपेक्ष में सरोजी नायदु ने गांधी और इर्विन और इर्व जिनके विरुद्ध हिंसा कारोप नहीं था, कुर्या करने का आदेश हुआ, विदेशी कपड़ों और सराप की दुकानों पर सांतिपूर्ण धर्णा देने का अधिकार, समुद्र तटिये प्रदेशों में बिरा नमक कर दिये नमक बनानी के अन्मती, कॉंग्रेस दुतिये स समिलान भागने के लिए भी तैयार हो गई, ठीक है? और परन्तु, इस समझोते ने जनता को निरास किया, क्योंकि भगत सिंग, सुखदेव, गुराजग्रू को फासी ना दिये जाने की जनता की मांग को इसमें सम्दित नहीं किया गया था, इर्विन ने जीवनिकार, एलन कैमपेल जॉनसन ने गान्दी इर्विन समझोते हैं महत्मा गानी के लावों को सांतोना पुरुस्कार, कॉंसलेशन, प्राइज़स और इर्विन की एकमात आत्म समर्पड़त के रूप में बातचीत के लिए सहमत होने को कहा था, सांतोना पुरुस्कार, ठीक है? कॉश्चन आंसर देख लेते हैं, गान्दी इर्विन समझोता हुआ मुखरूप से, तो गोल में सम्मिलन में कॉंग्रेस की भागीदारी सहेच करने के लिए, ठीक है? तो ए हो जाएगा इसका नेक्ष है, गान्दी जीने फरबरी 1931 में बाइसरा लॉर्ड इर्विन से भेट की और उनकी बातचीत 15 दिनों तक चली इसके परणाम सरूप पांच मार्च 1931 को एक समझोता हुआ जिसे गान्दी इर्विन समझोते के नाम से जाना गया है इस समझोते के से गान्दी को सभीना वग्या अंदोलन इस्थागित करना पड़ा, ठीक है? कॉंग्रेस दूती है गोल में सम्मेलन में भाग लेने के लिए तयार हो गई, पस तो तो अप्रथम गोल में सम्मेलन में कॉंग्रेस सामिल नहीं हुई थी यह समझोता मुखरूप से गोल में सम्मेलन में कॉंग्रेस की भागी दारी सहच करने के लिए हुआ था नेक्स है गांधी एर्वन समझोते में लिखित में से क्या सम्मेलन था? राउंटेबल कॉंफरेस में भाग लेने के लिए कॉंग्रेस को आमंद्रित करना है? असयोग गांदोलन के सम्मध में जारी के अगया अध्यादेसों को बापस लेना? नहीं असयोग गांदोलन तो पुलिस की जातियों की जाज करने ही तो गांधी जी के सुझाव की स्यूकरती? हाँ, केबल उनी के अन्यों की रहाई जिन पर हिंसा का अभियोग नहीं था? तो बिल्कुल तो क्या हो जाएगा? एक दो चार हो जाएगा? बी हो जाएगा सका असर? गांधी इर्वन समझोता जिसे दिल्ली समझोता की नाम से जानते हैं, पांच पांच उनीस सो एक तीस को दिल्ली में संपन हुआ, इसके तहित निमलिखे स्प्रापधान थे, गोल में समयलाने भाग ने लें के लिए, कॉंगेस को आमनते रित करना, असायोग आंधुलानी सभी ना वग्या आंधु जारी के गए अध्यादेशों को बापस लेना, अचा, असायोग आंधुलान के संबन्द में, असायोग आंधुलानी यहां पर सभी ना वग्या आंधुलान होना चाहिए था, एक, दो, चार, दो कोई नोंने सही माना है, शाली कोई नी, तो इसमें सही क्या-क्या था, एक राउंटेबल कॉन्फरेंस पर भाग लेने के लिए कॉंग्रेस को आमंतुरत करना सही था, असायोग आंधुलान के संबन्द में, जारी क्या के अध्यादेशों को बापस लेना था, असायोग क्या, वो सभी ना वग्या आंधुलानी है, पुलिस की जात्तियों की जाज कर उससे दिल्ली समझोता की नाम से भी जाना आता है, असे जिन, जबकि पुलिस की जात्तियों की जाज कर नहीं, तो गांधी जी की सुझाओ पर सुखुर्थी को इसमें सामिल नहीं किया गया था, ठीक है, गांधी इर्विन समझोती पर हस्ताक चर हुए तो 1931 में हुए थे पांच पांच उनीस सु इक तीस को संपन हुआ है, इस समझोते के अंसार, काधी जीक नेत पुरत में सविर्यावग ज्यान दोलन सगित, सभी युद्वन्यों जिनके परुद्धे हिंसाकारोप नहीं था, कुर्यहा करने का आदेश, बिदेशिक अपनों सराप की दोकानों पर सांधी पुर्ण धर्णा देने का अधिकार, समुद्ध तटिये प्रदेशों में बिना नमक कर दिये, नमक बनानी के अन्मती, कॉंग्रिस दूतिये गोल में सम्झोते में भाग लेने के लिए तयार हो गई, ठीक है, परन्तु इस समझोते में जनता को निरास किया, कि जनता की मान को इसमें समलित नहीं किया गया था, ठीक है, गाधी इर्विन समझोता हुआ था तो 1921 में, 5 पारच 1931 को निम्न में से कौन समझोता हुआ तो गाधी इर्विन समोता हुआ था 5 मारच 1931 को, C आंसर हो जाएगा ठीक है? C हो जाएगा अंसर निम्खित मैंसे किसका इस्तगन गांधी इर्विन समझोते मैं किया जाना प्रस्ताबित था तो इस्तगन उस टाइम क्या चल रहा था सबने में गया अंदूलन चल रहा था तीस से स्टार्ट हुआ था तो D हो जाएगा इसका अंसर गांधी इर्विन समझोते कि हस्ताक्षरित होने में किसके महत्यपूर्ण भूम का निभाई तो तेज बहादूर्श रप्पो और एमार जायकर निभाई थी तो C हो जाएगा अंसर सबने अभग ज्यान दोलन के विस्तारित होते के स्वरूप को देखते हुए वाइसरा है इर्विन ने देश में स्वहाद्र का वातरवान उत्पन करने के उद्देश से 26 जन्वरी 1931 को गांधी को जेल से रहा कर दिया तेज बहादूर सप्पो और जायकर के प्रयतनों से गांधी इर्विन के मद्ध फरवरी 1931 में दिल्ली वारता आरंभ हुई पांच मार्च 1931 को दोनों के मद्ध एक समझोता हुआ जो गांधी इर्विन समझोते के नाम से जाना जाता है इस समझोते के परिपेक्ष में सरोजिन नायटू ने गांधी और इर्विन को गांधी को दो माहत्मा कहा था तो सरोजिन नायटू ने कहा था बी हो जाएगा इस का अंसर नेक्श है निमिकित मैसी किस ने गांधी इर्विन समझोते हैं माहत्मा गांधी के लाव को सांतुना परुसकार कहा था तो सान्तुना प्रुस्कार किस ने कहा था केमपेल जॉन्सन ने कहा था ठीक है इर्विन के जीवनिकार एलन केमपेल जॉन्सन ने गांधी इर्विन समझोते हैं माहत्मा गांधी के लावों को सांतुना प्रोस्कार और एर्विन के एक मात आत्म सरुम्पर की रूप में बादचीत के लिए सहमत उन्हें कहा था उत्रप्रदेश रूख से बायोगने ए माना है बोश माना है सुभाश चंजबूर जबकि संधोद में भी मान लिया था नेक्ट है कॉंग्रेस का कराची अधिवेशन तो कांधी इर्विन समझोते को मंजूरी देने के लिए सर्दार बलब भे पटल की अध्यक्सता में 26-31 मार्च 1931 को कॉंग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ इसी अधिवेशन में पहली बार कॉंग्रेस ने मौलिक अधिकारों और राश्टी ये आर्थिक कारक्रमों से संबध प्रस्ताव पारित किये इसी अधिवेशन में कुछ लोगों के विरोध करने पर गानी ने कहा था गानी मर सकता है गानी बात नहीं यह पहला अफसर था जब पूर्ण सोराज को कॉंग्रेस द्वारा परिभाशित किया गया ठीक है तो कराची अधिवेशन के अधिवेशन के अधिवेशन के किसे ने की थी सरदार बलबभा ही पटेर ने बोई सेसन तो बोई था 31 में हुआ था और 26 से 31 मार्च ठीक है पूर्ण सोराज को कॉंग्रेस द्वारा परिभाशित किया गया 1931 में भारती राष्टे कॉंग्रेस के कराची अधिवेशन में पारित मूल अधिकारों तदा आर्थिक कारकरन पर संकल पंडित जबाला नहरू ने प्रारूपित किया कॉशन आंसर देख लेगे निम्निकित मैंसे किस ने भारती राष्टे कॉंग्रेस के कराची अधिवेशन का सभापतित तो किया था तो बलब भाई पटेल ने किया था अध्यक्ष से 31 में जो हुआ था मार्च 31 में गांधी हिर्विन समझोते को मंजूरी देने के लिए सरदार बलब भाई पटेल की अधिवेशन में 26-31 मार्च 1931 को कॉंग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ इसी अधिवेशन में पहली बार कॉंग्रेस ने मौलिक अधिकारों और राष्टी आर्थिक कारक्रमों से संबध्य प्रस्ताव पारिप किये इसी अधिवेशन में कुछ लोगों के विरोध करने पर गानी ने कहा था गानी मर सकता है गाधिवाद नहीं है पहला अफसर था जब पूर्ण सुराज को कॉंग्रेस द्वारा परिवेशत किया गए नेक्ट है 1931 में भारती राष्टी कॉंग्रेस के कराची अधिवेशन के लिए जिसकी अध्यकता सरदार बलब भाई पटेल कर रहे थे किसने मूल अधिकार नों तथा आर्थिक कारक्रम पर संकल्प प्रारूपित किया था तो जबालाल नहरू ने किया था बी हो जाएगा नेक्ट है अच्छा बर्स 1931 में भारती राष्टी कॉंग्रेस के कराची अधिवेशन में पारित मूल अधिकारों आर्थिक कारक्रम पर संकल्प पंडित जबालाल नहरू ने प्रारूपित किया था एमन रॉइने इसमें सहयोगी भूमकरे माई थी नेक्ट है निमिर्ति म उसने भारती राष्टी कॉंग्रेस के कराची अधिवेशन को महत्मा गानी की लोग प्रेता और संबान की प्राकाश्टा माना है नेक्ट है भारती स्वाधिद्न संघर से संबंधित घटनाओं को सही करम में लखना है दोधियो गोलों में सम्मेलन भारती राष्टी चाहने कराची अधिवेशन होगा, सबसे पहले तो घटनाओं हिर्विन समझाओता होगा उसके बाद भगस सिंग को ऐसे 23 मार्च फिर उसकी बाद कराची अधिवेशन होगा ।ो यह वह जाता है चार, तीन, तो सी महें भाग लेना गय थे यह थे अच्छा इसके बाद सिं क्या है option में C हो जाएगा इसका answer ठीक है चार तीन दो एक गांधी इर्विन समझोता कॉंग्रेस के वाइसराय के साथ बातचीत के लिए गांधी को अधिकरत किया गया गांधी इर्विन के वीच लंबी बातचीत के उपरांध पांच मार्च 1931 को दोनों के वीच एक समझोते पहनस्ताक चरुए जिसे गांधी इर्विन समझोते के रूप में जाना जाता है भगस सिंग को फांसी लाहो और सर्णे अन्त कार्ण में भगस सिंग सुगदेप और राजगुरु को 23 मार्च 1931 को दी गई थी 26-31 मार्च 1931 तक करांची में हुए कॉंग्रेस के बार से कदिवेशन में गांधी इर्विन समझोते की संपुष्टी की गई दुतिय गोल में सम्मेलन का दूसरा सत्र जो था वो 2731 को प्रारम हुआ जिसमें महात्मा गानी कॉंग्रेस के एक मात प्रतिनीदी की रूप में सम्मेलन पूर्टिया निस्फल रहा नेक्स है भारती राष्ट्य के आंदोलन से संबंदे निमले के घटनाओ को पढ़े तो कालोन कुरूम लगाने है भारती राष्ट्य कॉंग्रेस का कराची अदिवेशन राजगुरू को फासी गांधी हिर्मिन सम्झो था तो 3,2,1 ए हो जाएगा इसकांस है तो वो ही पहले नंबर गांधी हिर्मिन सम्झो था पांच मार्च 1931 को हुआ था राजगुरू को फासी 23 मार्च 1931 को हुआ सही तिवस और जो भारती राष्ट्य कॉंग्रेस का कराची अदिवेशन हो है वो 26 मार्च से हुआ था ठीक है 21 में नेट्स है भारतीय स्वाधीनता संग्राम से संबंदे निम्लिक घटनाओं पर विचार करना है तो इसमें भी वो इस स्यूकेंस लगाना है तो सबसे पहले 1 हो जाएगा फिर 3 हो जाएगा फिर 2 फिर 4 1 3 1 3 फिर 2 4 1 3 2 4 D हो जाएगा इसका आंसर ठीक है गाधीर बिन समझा था 5 मार्च 1931 भागस सिंको फांसी 13 मार्च 1931 भारती राष्टे कॉंग्रेस का कराची अदिवेशन 26 से 31 मार्च 1931 और पूना समझा था 24 सतंब 1932 ठीक है तो नेक्ट है गोल में संबेलन 10 जून तथा 24 जून 1930 को साइमन कमिशन की रिपोर्ट प्रकासित हुई राजनीतिक संगट नौने कमिशन की सफारिसों को अस्युकार कर दिया कॉंग्रेस के प्रमुक नेता जेल में थे मतलब ये उस ताइम के इस सिधी है कि 1930 में साइमन कमिशन की रिपोर्ट दे गई और उस ताइम कॉंग्रेस के नेता जेल में थे विडेस सरकार से ने रासा और संतोस के बातावन में नौंबर 1930 में लंदन में प्रिथम गोल में संबेलन मुलाया नौंबर 1930 में मुलाया गोल में संबेलन लंदन में हुआ था इस संबेलन में 89 भारतिय प्रतियों भाग लिया किन्तु कॉंग्रेस ने इसमें भाग नहीं लिया इस संबेलन में भाग कॉंग्रेस ने केबल एक में लिया था दुदिय गोल्मी सम्मेलन में इसके लावा प्रिथा मुतर्तिय में नहीं लिया था इस सम्मेलन में भाग लेने वाले प्रमुक थे तेज बहादुर सपूरु सरी नवास्टास्त्री मुहमद अली, मुहमबस सफी आगाखा, फजुलुल, हक, मुहम्मद अली जिन्ना, हामी, मोदी, एमार जायकर, मुंजे और भीम्राओं मिटकर तरह सुन्दर सिंग बजी थिया इस सम्मेलन में इसाईयों का प्रत्रुत जो है वो केटी पॉल ने किया था तो इसाईयों का प्रत्रुत करने वाले कों थे केटी पॉल थे इस सम्मेलन का उधगाट बिटिस सम्राद ने किया तरह इसकी अध्यक्षता जो थी वो बिटिस प्रधान मतिर रेमजे मैक डॉरल ने की थी 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक चले दूतियों कोल में सम्मेलन में महत्मा गादी ने एक कॉंग्रेस की एकमात प्रतिनियदू की रूप में हिस्सा लिया था 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक है 1931 सितंबर से दिसंबर और इसमें इनके साथ में महत्मा गादी के सहयोगी की रूप में कौन थे चाल्स एंडू थे दीनवंदू एंडू थे ठीक है इनके अलावा सरोज नाइडू और मदन मुहन मानवी ने भी इस सम्मेलन में हिस्सा लिया था एनिवे सेंग ने भी इस सम्मेलन में भाग लिया था गांधी जी एसेस राजपुताना नामग जल पोच से लंदन पहुँचे बिल लंदन के किंग से होल में ठाय रहे थे तो कौन से जहाज से वो गए थे तो एसेस राजपुताना जहाज साइस से गए थे गति बिडियों के कार्ण सम्मेलन एक दिसंबर को समाप्त गोसित कर दिया गया गति रोधों के कारण ठीक है एवं गाधी जी को लंदन से खाली हाथ बापस आना पड़ा सदेश पहुचने पर गाधी ने कहा यह सच है कि मैं खाली हाथ लोटा हूँ कि दू मुझे संतोस है कि जो ध्वज मुझे सौंपा गया था उससे नीचा नहीं होने दिया मैंने उसके सम्मान के साथ समझोता नहीं किया दूतियों गोल में सम्मिलन संप्रताईक समस्या पर वि महीमरा उंबेटकर ने दलितों के लिए प्रथक निर्वाचक बंडल की मांगी जिसे गाधी नी अस्युकार कर दिया था ठीक है डॉक्टर महीमरा उंबेटकर जो वियार उंबेटकर थे तीनों गोल में सम्मिलन भाग नेली माले भारतिय प्रतिनीरी थे ठीक है लंदन में थीसरा गोल में सम्मिलन 17 नवंबर 1932 से 24 सिम्मीर 1932 तक चला कोंगरेस नी इस सम्मिलन का भहसकार कर दिया था ठीक है कॉश्चन आंसर देखते हैं निम्लिक में ते किस भारती है नेता ने लंदन में प्रिथम गोल में इस कॉन फ्रेंस में भाग लिया था तो मौलाना मुहंबद अली थे इन्होंने भाग लिया था और ये वहीं पर भी रहे थे उसके बाद ठीक है दस जून तला 24 जून 1930 को साइमन कमीशन की रिपोर्ट दो भागों में प्रिकासित हुई राजनितिक संगटनों ने कमीशन की सिपारिस को अस्युकार कर दिया कॉंग्रेस के प्रमुक निता जेल में थे बेटे सरकार ने रासाओ असंतोस के बातावण में नमबर 1930 में लंदन सबकुरूर सीन बास्सास्त्री मोहमद अली मोहमद सफी आगाखा फजनोल हक मोहमद अली जिन्नाव होमी मोदी एमार जायकर मुझे भीम राओं मेट करता था सुन्दर सिंग मजी थिया नेक्शा कॉश्चन प्रिथम गोल में सम्मिलन के बारे उनिल्मखित मैंसे कौन एक स केबल सेकंड में किया था हो महत्मागा नी गय थी ठीक है तीसरा है लंदन में संपन हुए गोल में सम्मिलन भारती इसाईयों का प्रतिनृत किस नी किया था तो केटी पॉल नी किया था भारती इसाईयों का प्रतिनृत तो क्या हो जाएगा इसका दी हो जाएगा इसका आं संपानी प्रथम गोल में सम्मिलन 1930 में भारती राष्ट्य कॉंग्रेस में भाग नहीं लिया था इस सम्मिलन में इसाइयों का प्रथम प्रथम गोल में सम्मिलन कब बुलाया गया था प्रथम के बात हो रही है ठीक है तीस में भुलाया गया था नेक्ट है स ङो झाये इसका आंसर निम्नी खित्मा है 2 अंसर अके ठीक है? साथ सितंबर 1931 से एक दिसंबर 1931 तक चले दुतियो गोल में सम्मेलन में महत्मा गांधी ने कॉंग्रेस के एक मात प्रतिनीधी के रूप में हिस्सा लिया इसके अलावा सरोजिन नायडू मदनमोहन मालिवेय ने भी इस सम्मेलन में हिस्सा लिया एनिवेसेंट ने भी सम्मेलन भाग लिया गांधी जी के साथ उनके सचिब महादेब देशाई प्यारे लाग ता था मीरा बेन और देबदास गांधी भी लंदन गये थे ठीक है? कौन को गया था इनके साथ में? सचिब महादेब देशाई और प्यारे लाग और मीरा भेन और देबदास कानी इनमें से किसने डूतियो गोल में समिलने भाग नहीं लिया था तो जवाला नहरू नहीं लिया था बाकी महादेब देशाई प्यारे लाग नहीं यर तो महत्मा गाधी के साथ गए थे और मदर मो लिया था मदर्मोह अनमाली डॉक्टर राजन पर साथ नहीं था तो डी आंसर हो जाएगा नेक्स है दुटिये गोल में सम्मेलन में कॉंग्रेस का प्रित्निवत किस नहीं किया था तो महत्मागादी नहीं किया था और फिर इसके बाद उन्होंने कॉंग्रेस से इन्होंने इस अदस्ता से इस्तीफा भी दे लिया था ठीक है नेक्स है लंदन में आवज़े निमलिखित गोल में सम्मेलन में से किस महत्मागादी उपस थे तो डुटिये में थे ठीक है बी आंसर हो जाएगा नेक्स है कथर है जवाला नहरू ने दूसरे गोल में सम्मेलन में भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस का प्रिदिन होती किया था तो नहीं महत्मागादी नहीं किया था और पहली बात तो 1932 में हुआ ही नहीं था उन्नी सो एक्टीस में हुआ था ठीक है गांधी इर्विन समझोता 1931 में भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस के दूसरे गोल में सम्मेलन में भाग लेना अंतर नहीं था तो बिल्कूर कारण सही है कथन गलत है तो डी हो जाएगा अंसर ठीक है पांच मार्च 1931 में महात्मा गांधी इर्विन के बीच एक समझोता हुए से दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है इसमें कॉंग्रेस के और से गांधी इसी ने निम्लिखित बातों को स्युकार किया सभी ना बग्यां अंदोलन इस्था कित कर दिया जाएगा निम्लिकित मैंसे कौनसे गोल में सम्मिलन में गांधी जी ने सिर्कत की तो दुधियो गोल में की थी केबल हुदियों में था बी हो जाएगा साइगा अन्जर मात्मा गांधी जब दुधियो गोल में भाग लेने लंडन गह थे तो कहां थेsell थे ये Kingsley Hall में ठहरे थे B आंसर हो जाएगा ठीक है दूसरा गोल में सम्मिलन लंदन में साथ सितंबर 1931 से एक दिसंबर 1931 तक चला पांच मार्च 1931 को हुई गांधी हिर्मिन समझोते के बाद गांधी जी ने कॉंग्रेस के एक मात प्रतनीत करूप में इस सम्मिलन में हिस्ता लिया था गांधी जी SS राजपुताना नामक जलपोच से लंदन पहुचे होँए लंदन के Kingsley Hall में ठहरे थे नेक्स है दूसरा गोल में सम्मिलन में कॉंग्रेस के प्रतनीत करूप में भाग लेने के लिए तो दूसरा गोल में सम्मिलन में महत्मा गांधी भी आंसर होगा दूसरा गोल में सम्मिलन में भारती राश्य कॉंग्रेस के प्रतनीत ने प्रतमबार भागिया था यह सम्मिलन लंदन में साथ सितंबर 1931 से एक दिसंबर 1931 तक चला इसमें कॉंग्रेस की एक मात प्रदिनी के रूप में गांधी जी ने इसा लिया किन्तु गदी रोधो के काड़ सम्मेलन एक दिसम्बर को समापत गोशित कर दिया गया गांधी जी को लंदन से खाली हाथ पापस आना पड़ा स्वदेश महुशने पर गांधी ने कहा यह सच है कि मैं खाली हाथ लोटा हूँ किन्तु मुझे संतोस है कि जो द्वज मुझे सौपा गया था उसे मैंने जुकने नहीं दिया उसका सम्मान के साथ सम्मझोदा नहीं किया ठीक है नेक्ट आ tu-rafगानी, 15 महाधवा गाली, दिसंबर 1931 में खाली हाथ कहा से बारड़त लोटे था तो लंदन से, दुधियोगोल में सम्मेलन से नेक्ट है दुधियोगोल में सम्मेलं किस प्रेशिन उत्पर अस्वल रहा तो ये सांप्रदायक प्रजिनित पर अस्पल रहा था तुरियोगोल में समेला साथ सितम्ब 1931 को प्रारम हुआ जिसमा मात्मागारी कॉंगरेस के एकमात प्रतिनेजी के रूपर समलित हुए थे सांप्रदायक प्रजिनित पर गधिरोद के कारण ये समेला ने एक दिसमबर 1931 को समाप्त घोजित कर दिया गया नेक्ट है उस भारतिय का क्या नाम साथ जिसने तीनों गोल में समेला भाग लिया था तो भीमराओं मिटकर है ए हो जाएगा इसका अंसर डॉक्टर भीमराओं मिटकर तीनों गोल में समेला भाग लेने वाले भारतिय प्रत्नी थे नेक्ट है निम्रिक्त मैसे किसने तीनों गोल में समेला भाग लिया था तो इसमें बियाराओं मिटकर है सी हो जाएगा इसका अंसर महत्वांगादी दूसरे में गये थे मदन मोहन माली भी दूसरे में गये थे नेक्षर उनीस्तो तीस वत तीस के अवधी में भारत और बिटेन के राजनेताओं कि लंदन में भी वैटकों का प्राया पर्थम दुदियों अतरितिय गोल में समिलन के रूप में उनलेख किया जाता है उनका उसी रूप में उनलेख गलत होगा क्योंकि इन मैसे दो इमें भारती राष्टी ये कॉंग्रेस ने भाग लिया नहीं लिया भारतिय राश्टी कॉंग्रेस को छोड़के जन भारतिय दलों ने भाग गया उन्होंने पूरे भारत का नहीं बर्गिये हेतों का प्रिजनित किया था बिटेन को लेबर पार्टी सम्मेलन की बीच में हट गई थी और सम्मेलन की कारवाही पक्षपात्पूं हो गई थी अगला है ये तीन अलग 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 सम्मेलन नहीं थी अपवितु एक ही सम्मेलन की अवस्था थी जो तीन सत्रों में racesious तो दी सैही है ठीक है अलग अलग सम्मेलन नहीं थे बलकि एक सम्मेलन की तीन अवस्था है थी प्रथम दुदियों और तिर्थियों गोल में सम्मेलन बस तो तीन अलग अलग सम्मेलन नहीं थे अभी तो एक ही सम्मेलन की अवस्था थी जो तीन सत्रों में संबन हुई थी एक ही सम्मेलन की तीन सत्रों को तीन अलग अलग सम्मेलन कहा जाना गलत होगा गोल में सम्मेलन भारत में राजनितिक सुधारों तथा साइमन कमिशन की रिपोर्ट पर वारता के लिए बुलाया गया था नेक्स है निफलिखित गोल में सम्वेलन तो भारत तीय राश्ट्य कौउंग्रेस नि किया था तो धूतिय गोल में सम्वेलन का किया था मात्वा गानिक है थे इसमें ठीक है बी हो जाएगा प्रिथम गोल में सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 19 जनबरी 1931 तक लंदन में आउजित किया गया इसमें भार्तियों दारवादी मुश्लिम लीग और हिंदू महासबा दलित वर्ग, ब्यापारी वर्ग, रजवाडों के प्रतिनितियों भाग लिया किट्व कॉंग्रेस यसमें शमलित नहीं हुई दूसरा गोल में सम्मेलन लंदन में 7 सिदंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक चला और इसमें कॉंग्रेस के एकमास प्रतिनी धीक रूपें गांदीजी ने शालिया लंदन में 3 गोल में सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक चला कॉंग्रेस ने सम्मिलन का भहिसकार कर दिया था निम्न में से कौन सा गोल में सम्मिलन 1932 में हुआ था तो तीसरा गोल में सम्मिलन 1932 में हुआ था C हो जाएगा भारती राश्ट्रे कॉंग्रेस ने किस गोल में सम्मिलन भाग नहीं लिया तो दूतिये में लिया था, प्रिथम उत्रतिये, तो उपर्युक्त में से एक से अधिक हो जाएगा, ई हो जाएगा उत्तर, ठीक है? नेक्स है, प्रिथम गोल में सम्मेलन में डॉक्टर मेटकर ने दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचक मंडल की मांग रखी, पूना पैक्ट में स्थाई नहीं है, निकायों में सिविल सेवाओं में दलित वर्गों की प्रितिनुत के लिए बिसे सुबंध रखे गए थे, नेक्स है, तिर्थम गोल में सम्मेलन में भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस ने भाग नहीं लिया था, तो तीनों सही है, ठीक है, प्रिथम गोल में सम्मेलन में डॉक्टर मेटकर ने दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचक मंडल की मांग रखी, पूना पैक्ट में स्था स्थानी निकायों और सिबिल सेवाओं में दलित वर्गों के प्रिदिनुत के लिए बिसेश उबंद रखे गए थे तिर्थिय गोल में सम्मेलन में भारती रश्टि कॉंग्रेस ने भाग नहीं लिया था ठीक है प्रिदिनुत के लिए अरक्षित सेक्षिक अहरताओं के अधीन रहते हुआ है हर संभव प्रियास किये जाएंगे इस प्रिकार प्रिश्ण का तीनों कथन सही है ठीक है अधा संभीलन में इस समस्या के निदान के लिए विटस प्रिदानमदी रेमजे मैक्डोनल्ड को प्राधिकरत किया तद अनुसार 16 अगस्त 1932 16 अगस्त 1932 को रेमजे मैक्डोनल्ड ने अपनी सामप्रधायक अधीनिड़य की घोश्णा किये ठीक है मैक्डोनल्ड ने की 16 अगस 1932 को प्रिदानमिंतरी थे सामप्रधायक पंचाट कहा गया जिसे ठीक है कमबिनर लबाण सामप्रधायक पंचाट के अंतरकत प्रतेक अलपसंख्यक समुदाय के लिए विधान मंदलों में कुछ सीट आरक्षित कर दी गई जिनके सरश्यों को चुना प्रिदक निर्वाचन मंदल द्वारा किया जाना था मुसल्मानों सिख तो पहले से ही अलपसंख्यक माने आते थे अब इसे नए कानून के अंतरकत दलिदवर को भी अलपसंख्यक मान कर हिंदूओं से अलग कर दिया गया इसके तहित मुसल्मानों इसाईयों सिख आंगल भार्दियों तद अन्य के लिए प्रथक निर्वाचन पद्धरी की सुभीदा प्रदान की गई किस किस के लिए मुसलिम थे सिख थे इसाई थे आंगल भार्दिय थे ठीक है और गांधी जी ने अपना पहला आमरण अनसन जो था फस्ट अन्टू डेर्थ ये 20 सितंबर 1932 को यर्वदा जेल में प्रारम किया था 20 सितंबर 1932 को और किसलिए ये जो सामप्रता एक नेड़े लिया गया था कम्यूनल अवाड का इसी के विरुद्ध प्रारम किया था अन्टे था 24 सितंबर 1932 को मतलब 20 सितंबर 1932 को इन्होंने इस्टार्ट किया उसके बाद 24 सितंबर 1932 को ही अम्बेटकर और गांधी जी के अनुवाईयों के मद पूना समझोता ये अरवदा समझोता हुआ जिसे बिटे सरकार द्वारा समधी प्रदान किये जाने के बाद 26 सितंबर 1932 को गांधी जी ने अपना अंसन तोड़ा गांधी जी ने इस समझोता पर हस्ताक्षण नहीं किये थे 24 सितंबर 1932 दिन सनिवार को साइम 5 बजे पूना समझोता हस्ताक्षण हुआ कब 24 सितंबर 1932 को पूना समझोता कहा गया दरलत वर्क के ओर से डॉक्टर अंबेट करने और हिंदू जाती के ओर से मदन मोहन मालिवे ने इस पर हस्ताक्षण किये थे देखो हुआ तो महत्वा गादी के उससे था लेकिन जो साइन करने वाले थे यह दिहान रखना मदन मोहन मालिवे थे पूना पैक्ट पे एमम जैकर और देवदास गांधी विस्वास राजा भोष पी बालू गवई ठककर सोलंकी तेज बहादूर सप्कुरू जीडी विर्ला राज कोपला चाय डॉक्टर राजन पिरसार राव बहादूर स्री निवाद एम स्री राजा सीवी महता बाखले एपम कौमत अन्य साक विष्ण करता थूर्च्चर करता थी ठीकर सुरक्षवों के लिए स्म्परदायक ववाड में बढ़ा कर 148 मद्रास में 30 संध में ती पंजाब में आट बिहार ओडिसा में 18, मद्य प्रांत में 20, असम में 7, बंगाल में 300 सेयुक्त प्रांत में 20 है ठीक है? तो मद्रास बंगाल में जादा धी 30-30 कुछ पुस्तुकों में यदेपी है संक्य 147 मिलती है साथ ही केंदरी ये पिधान मंडल में सामने वर्ग की सीटों में 18% सीट दलित वर्गों के लिए आरक्षित की गई ठीक है? कितनी की गई? सामने वर्ग की सीटों में 18% दलित वर्ग के लिए आरक्षित कर दी गई पूना समझ हो था कि बाद महत्मा गांदी की रुची सविन्य वग्या आंदोलन में नहीं रही अब वो है पूरी तरह अश्प्रिष्टब रोधी आंदोलन में रुची लेने लगे तथा इस प्रकार अखिल भारती अश्प्रिष्टब रोधी लीग के स्थापना हुई ठीक कौन सी लीग के स्थापना की अखिल भारती अश्प्रिष्टब रोधी लीग ओल इंडिया एंटी अंटचबल्टी लीग जिसका नाम परिवर्थित करके हरीजन सेभक संग कर दिया गया गंस्याम दास बिल्दा इसकी प्रतम अध्यक्ष थे कौन थे अध्यक्ष हरीजन सेवक संग के घंसियामदास पिर लाओ ठीक? और दलित रड़कों का संग डिप्रेष्ट क्लास लीग के स्थापना भावि जग जीवन राम ने की थी तो इनों हे लिए हरिजन सेवक संग की थी जब कि डिप्रेष्ट क्लास लीग जो थी उसे जग जीवन राम ने स्थापना की जबकि All India Schedule Caste Federation के स्थापना डॉक्टर बिया अमबेटकर ने 1922 में की थी क्या कौन सी जनस्ता थी All India Schedule Caste Federation के स्थापना तदा All India Depressed Classes Association के स्थापना 1926 में MC Raja के अध्यक्स्ता में हुई थी ये कौन सी थी All India Depressed Classes Association ठीक है और Depressed Class League Depressed Class League के स्थापना जग जीवन नाम ने और All India Depressed Classes Association के स्थापना 1926 में MC Raja ने की थी 14 अध्यक्सा की थी 14 अध्यक्स्त 1931 को बंबई में वार्ता के दोरान डॉक्टर बियामबर्टकर ने कहा था क्या इतिहास बताता है कि महात्मा गानी चड़े को भूत की महाती धूर उठाते हैं लेकिन इस तर नहीं उठाते हैं क्वेश्चन है निम्रिखित मैसी किसने सांप्रदायक अध्यक्रणा घोसित किया था तो मैक्डॉनौल्ड थे ठीक है ए हो जाएक इसका अंसर दूत्यों कोल में सम्मेलों ने विविन संप्रदायों और दलित वर्गों के लिए प्रथक निर्वाचम मंडल के विस्टाय में कोई सहमती नहीं बन पाई थी अधा संबेलन में इस समस्या के निदान के लिए बिटिस प्रदान मंतरी रेमजे मैक्डॉनौल को प्रादिक्रत किया तरदनसार 16 अगस्त 1932 को रेमजे मैक्डॉनौल ने अपने सांप्रदायक रधी निर्वाचम के घोस्टा कि जैसे सांप्रदायक पंचाट कहा गया नेक्स है अगस्त 1932 के रेमजे मैक्डॉनौल के सांप्रदायक पंचाट के द्वारा पहली बारे एक प्रधक निर्वाचक समुह में बनाया गया तो अच्छूतों के लिए बनाया गया था ठीक है नेक्स है अच्छा इसमें किया बिटिस प्रधान मंतरी रेमजे मैक्डॉनौल ने 16 अगस 1932 को सांप्रदायक पंचाट प्रस्तोत किया कब 16 अगस 1932 को जिसके अंदर कर प्रतेक अलपसंख्यक समुधाय के लिए विधान मंडलों में कुछ सीटेया सुरक्षित कर दीगी जिनके सरश्यों का चुनाओ प्रधक निर्वाचक मंडलों द्वारा किया जाना था मुसल्मान और सिक तो पहले सही अलपसंख्यक माने जाते थे अब इस नए कानून के अंदर का दलिद्वर्क को भी अलपसंख्यक मानकर हिंदूों से अलग कर दिया गया नेक्स है कधन है विटेस सरकार नियागस्त 1932 में सामप्रदायक परुसकार की घोशना की तो बिल्कुत सही है 16 अगस्त 1932 को की थी इसके तहर प्रतेक अलपसंख्यक समुधाय के लिए विधान मंडल में कुछ सीटें सुरक्षित की गई थी जिसके लिए सरश्यों को चुनाओ प्रिधक निर्वाद्चरन मंडलों से होना था तो बिल्कुत सही है ए और आर दोनों सही है और ब्याख्या भी कर रहा है ठीक है तो आंसर ए हो जाएगा मैकडॉनल्ड के सामप्रदाइक पंचाट ने किसे प्रिधक चुनाओ छेत्रे मारक्षर सीटे आवंतित नहीं की थी तो बौध्धों को देंगी थी बागी सिखों को मुसल्मानों को और नुसुचे जातियों को की थी ठीक है 16 अगस 1932 को बिटेस प्रिधानमती मैकडॉनल्ड ने सामप्रदाइक पंचाट के घोशना की इसके प्रिधक निर्वाचक पंचाट की प्रिधारी ना केवल मसंद्वानों के लिए जारी रखा पी तो इसे दलित वर्गों पर भी लागू कर दिया इसके दहित मुसल्मान, इसाई, दलित, बर्ग, सिख और आंगला भारतियों के लिए प्रिधक निर्वाचक पंचाटरी की सुवधा प्रदान की जो केवल प्रांती विधानमांडलों पर ही लागू थी अधा इस पेश्टे की बौद्धों को प्रिधक चुनाव छेतर एवं आरक्षे सीटनेस के धहत आवंधित नहीं की गई नेक्श नहीं महत्मा गान्दी ने पहला आमर अनसन कब प्रारम किया था तो कमिलर अवाट के समय किया था 20 सितंबर से स्टार्ट किया था इन्होंने 1932 से फिर 24 सितंबर के बाद 26 सितंबर को इन्होंने खत्मी किया था गान्दी ने अपना पहला आमर अनसन 20 सितंबर 1932 को यर्वदा जिल में रहते हुए बिटेस प्रधान में थे रेमजे मैक डॉनल्ड के सामपरदायक पंचाट के बरुत प्रारम किया था जो 24 सितंबर को अमबेट करो गान्दी के अन्वाईयों की मद्पूना समझोता हुआ इस समझोते को बिटेस सरकार द्वारा सहमती प्रधान किया जाने के बाद 26 सितंबर को 1932 को गांदीजी ने अंसन दोड़ा था नेक्ट है 1932 में महात्वां गांदी ने मरड परियंत और वास प्रधान तयाक इसलिए किया था रेमजे मैक डॉनल्ड के सामपरदायक अधी नड़ा की गोशना की इस कारण ठीक है तो उसी है सामपरदायक अधी नड़ा के लिए कितनी सीटन दी गई थी तो 71 और 147 कहीं पर 148 भी है ठीक है तो बी आंसर हो जाएगा ठीक है सामपरदायक अधी के तहट एक अत्तर थी जबकि ये 148 थी सामपरदायक अधी कवार्ड में परांथी विधान मंडलों में दलितों के लिए सुरक्षे शीटों की संख्या एक अत्तर थी जिससे पुना पेक्ट में बढ़ाकर 148 मद्रास हो बंगाल में 30-30 उसके अलाबा सिंध में 15 पंजाब में 8 बिहार उडीसा में 18 मद्रे परांथ में 20 असम में 7 और सेक्ट परांथ में 20 कर दी गए कुछ पुस्तकों में 147 मिलता है ठीक है और जो जो विधान मंडल था केंद्री विधान मंडल उसमें जो सामपरद के सीटों में से 18 परसेंट दलित वरगों के लिए आरक्षित की गई पुना पैक्ट संबन्दे था तो दलित वरग से संबन्दे था ठीक है एट हो जाए ए हो जाए का अंसर 16 अगस 1932 को रेम जे मैक ब्रॉनल ने अपने सामपरदाएक निर्णे कमिलर अवाट के गोश्णा की इस अधी निर्णे के तहित मुसल्मानों यूरोपियों एम सिक्कों के साथ साथ दलित वरगों के लिए भी प्रिथक निर्वाचक मंडल का प्रावदान था इसके विरोध में गांधी जी 20 सितंबर को आमरन अंसर प्रवाइट के हैंदे था 24 सितंब और 1932 को पूना में एक समझता हुआ जिसमें दो सर्थों के आधार पर सेंक्त निर्वाचक मंडल मनाय जाने के संबंध में सहमती हुई यह दो सर्थें क्या थी प्रथमता बिविन्य प्रांती विधान मंडलों में दलित वरगों के लिए 148 सीटें आरक्षित की ग नेक्ट है वियार अंबेटकरवा गांधी के बीच एक समझता हुआ था तो पूना समझता पूना पैक्ट कहलाते हैं सी आंसर हो जाएगा इसका ठीक है नेक्ट है पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किये थे तो गांधी ने नहीं किये थे मदन मोहन मालिवे और अंबेटकर ने की थे इसलिए इन में से कोई आंसर नहीं होगा सांप्रतायक अधी नेड़े के वरोद गांधी जी के आमर्णा अंसन के बाद पूना समझता 24 सित्म पर 32 को हस्ताक्षर हुआ इस समझते पर गांधी के समर्थ है कि यह उम्मेट करने हस्ताक्षर किये थे गांधी थे इस पर हस्ताक्षर नहीं किये थे अचा हां इसके अलाबा मदर्मोहन मालिवे के अलाबा भी और लोग थे ठीक है सांप्रतायक अधी नेड़े की घोष्णा के बस्चा निम्रखित मैसे किसे संपाधित किया गया तो पूना समझता को डी आंसर हो जाएगा नेड़े किसे संपाधित के पूना समझता पर हस्ताक्षर नहीं किये थे तो मदर्मोहन मालिवे ने इस तर पर हस्ताक्षर किये फिर उसके बार एमम जायकर देबदास गांधी विश्वास राज भूज पी बालू गवई ठककर सोलंकी तेज बहादूर सपूरू जीडी बिड़ला और राजगोपालाचारी डॉक्टर राजिन पिरसाथ राओ बहादूर स्री निवासन एमसी राजा सीवी महता बाखलेओ कॉमन अनन्य सहित हस्ताक्षर करता थे मबि में अन्य अनेक लोगों ने इस पर हस्ताक्षर किये राज कोपाला अचारी ने इस समझो थे पर हस्ताक्षर के बाद डॉक्टर अमबेटकर से अपनी कलम बदल ली थी नेक्ट है 1532 में पूना पैक्ट के बाद हरिजन सेवक संग की स्थापना हुई तो हरिजन सेवक संग की स्थापना जगजीवन राम ने जिन सेवक संग के अश्प्रस्त बरोधी ली स्थापना हुई जिसका नाम परिवरतित कर गंसामदास बरोधी इसकी बिदाम अध्योक्ष थे तो इसमें अध्यक्ष पूश रहे हैं तो घंजामदास बिल्ला थे All India Untouchability League बाद में जिसका नाम बदल का हरिजन सेवक संग इसके प्रताम अध्यक्ष तो कौन थे घंजामदास बिल्ला थे GD बिल्ला B answer हो जाएगा Next रहे 1932 में अख्यल भारतिया अच्छूत बिरोधी लीग के प्रथम प्रेसिनेंट थे तो कौन थे अच्छूत बिरोधी लीग के GD बिल्ला थे घंजामदास बिल्ला C answer हो जाएगा अख्यल भारतिया हरिजन संग के स्थापना किस ने की थी तो ये महात्मा गांदी ही है Next अच्छूत बिरोधी जाएगा अख्यल भारतिया हरिजन संग के स्थापना बर्स 1932 में की थी बर्स 1932 में उन्हों ने खापताइक हरिजन नामक पत्र का का प्रकास्वन भी प्रानम किया था अखिल भारतिया हरिजन सेवक संग का अध्याक्ष गांधी सी ने घंसामदास बिल्ला को बनाया था हरिजन सेवक संग का पूर्व नाम क्या था तो औल इंडिया एंटी अंटे चबल्टी लीग था नाम ठीक है ए आंसर होगा 30 सितंबर 1932 को बनाया था नोने ठीक है नेक्ट है दलित वर्गों का संग स्थापित किया गया था तो बाबु जग जीवन राम दोरा किया गया था दलित वर्गों का संग ठीक है दलित वर्गों का संग डिप्रेश्ट क्लास लीग की स्थापना बाबु जग जीवन राम की थी जबकि All India Schedule काश्ट फेडरेशन की स्थापना ये डॉक्टर भीम राव मेट करने की थी ये 1942 में की थी और All India Depressed Classes Association की स्थापना 1926 में एमसी राजा की अद्धेक्स्ता में हुआ था नेक्शन निमिक्समेंसी किस ने कहा था महाद पंगादी छड़क भूत की भादी धूल उडाते हैं लेकि इस तर नहीं ये बियार अमबेटकर ने कहा था ये हो जाएकस कांसर पूना पैक्ट से संबन्दित कहा था इनों ने 14 अगस्त 1931 को बंबई में वार्ता के दोरान बियार अमबेटकर ने कहा था ये तियास बताता है कि महात्मा गादी छड़क भूत की भादी धूल लाते हैं लेकि इस तर नहीं क्याता बेगी दलितों के स्तिरी के बारे में गांधी जी अमबेटकर भी की बीच मध्वेत था बिटिस प्रिधान में ती मेग्ड़न द्वारा गोशित कमलर अवार्ट में दलितों को प्रिधक प्रिजियू दिये जाने के बाद 20 सितंबर 1932 को महात्मा गांधी ने आमर्न अंसन प्रारम किया 24 सितंबर को अमबेटकर और गांधी जी के अन्वाईयों के वन पूना समझ करें और भी वीडियो देखने हैं तो भी देख सकते हैं धन्यवाद